जब कभी भी आपका मन हो कुछ हल्का फुल्का खाने का या मूड ना हो किचन में जाकर लंबे प्रोसेस वाली कुकिंग करने का तो आप ये वाली masala khichdi ट्राई कर सकते हैं। ये खाने में हेल्दी और लाइट है, साथ ही प्रोटीन से भरपूर है और इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है। तो आइए आज Swad aur Sehat में बनाते हैं masala khichdi. तो देख लेते हैं किस तरीके से बनानी है ये masala khichdi. तो ये masala khichdi बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कप चावल लिया है। चावल आप कोई सा भी ले सकते हैं, बासमती चावल लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हल्की क्वालिटी वाला चावल भी चलेगा। और साथ ही एक कप मैंने छिलके वाली मूंग दाल ली है। अब इन दोनों ही चीज़ों को हमें दो तीन बार पानी में धो लेना है। और दाल और चावल को दो तीन बार अच्छे से धोने के बाद में इसको पानी से भर करके और अब हमें पंद्रह मिनट दाल और चावल को भीगने के लिए रख देना है। अब एक पैन में दो चम्मच तेल लेना है। मैं ये खिचड़ी खुले में बना रही हूँ, अगर आप कुकर में बनाना चाहें तो कुकर में भी बना सकते हैं, प्रोसेस सेम रहेगा। तेल गर्म होने पर इसके अंदर एक चम्मच जीरा डालेंगे, साथ ही इसमें एक छोटा चम्मच राई ऐड करेंगे। अब इसमें एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज को हमें भून लेना है। प्याज के साथ ही मैं इसमें दस पंद्रह करी लीव्स डाल रही हूँ। प्याज जब भुन जाए तो इसके अंदर हमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालना है, साथ ही इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। हल्दी और लाल मिर्च पाउडर को हल्का सा भून लेंगे। और अब इसमें मैं दो हरी मिर्च काट करके डाल रही हूँ। तो हरी मिर्च को मैंने लंबे लंबे पीसेस में कट किया है। हरी मिर्च को भी थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें मैं एक चम्मच किचन किंग मसाला डाल रही हूँ, इससे खिचड़ी में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और बस मसालों को थोड़ा सा भून लेने के बाद में जो दाल चावल हमने भीगने के लिए रखे थे उसका पानी नितार करके और मसाले के अंदर ऐड कर देंगे। दाल चावल को मसाले में बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसमें पानी ऐड करेंगे तो मैं इसमें छः कप पानी ऐड कर रही हूँ। दो कप हमने दाल चावल लिए थे और उसका तीन गुना हमें इसके अंदर पानी ऐड करना है। अब खिचड़ी के अंदर टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे। नमक को मिक्स कर लेंगे। और अब इसको ढक्कन लगा करके हमें लगभग पच्चीस से तीस मिनट के लिए कुक करना है। और अगर आप कुकर में बना रहे हैं खिचड़ी तो तीन विसल आने तक कुकर में पका लें। तो यहाँ खिचड़ी को पकते हुए बीस मिनट हो चुके हैं। खिचड़ी हमारी ऑलमोस्ट पक चुकी है, लेकिन दाने में थोड़ा सा अभी कच्चापन है और आप देख सकते हैं पानी भी सारा इवेपोरेट हो चुका है। तो थोड़ा सा पानी इसके अंदर मैं और ऐड कर रही हूँ। तो लगभग आधा कप पानी इसमें मैं और ऐड करूँगी। और अब फिर से इसको पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो ढक्कन लगा देंगे और फिर से खिचड़ी जो है उसको पाँच मिनट हमें पकाना है।
तो यहाँ पाँच मिनट के बाद में देख सकते हैं आप खिचड़ी हमारी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। टोटल मैंने इसको पच्चीस मिनट पकाया है। अब लास्ट में मैं इसमें एक मीडियम साइज़ का लंबा कटा हुआ प्याज ऐड कर रही हूँ और साथ ही एक हरी मिर्च डाल रही हूँ। हरी मिर्च और प्याज का हल्का कच्चापन लिए हुए जो टेस्ट है वो खिचड़ी के अंदर बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, डाल करके देखिएगा, बहुत टेस्टी लगता है ये। और बस इसको हल्का सा हमें पकाना है, बहुत ज़्यादा प्याज और हरी मिर्च को लास्ट में पकाएंगे नहीं, बस पंद्रह बीस सेकेंड के लिए इसको कुक करेंगे। और बस पंद्रह बीस सेकेंड के बाद में गैस की फ्लेम को हमें बंद कर देना है। और ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म masala khichdi बन करके तैयार हो गई है। ये बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसको दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं, कढ़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मेरे यहाँ खिचड़ी कढ़ी के साथ सर्व की जाती है। जब मैं गर्मा गर्म खिचड़ी सर्व करती हूँ तो उसको कढ़ी के साथ करती हूँ और ठंडी होकर के अगर इसको मैं सर्व करती हूँ तो वो दही के साथ करती हूँ। आपको किस तरीके का कॉम्बिनेशन खिचड़ी के साथ अच्छा लगता है मुझे ज़रूर बताइएगा, या आप ये masala khichdi किस तरीके से खाना पसंद करते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में वीडियो को शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे। तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.